नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, केसेस लगातार बढ़ रहे हैं और जो केसेस मिले हैं Bundu, Doranda, Kadru, Kanke, ये चार केस यहां से, Hindpidhi से आठ केस और तीन केसेस जो है वो मिले हैं कटकी से और तीन केस जो है वो बेड़ो से मिला है।
Itki से।
और इसके बाद प्रशासन जो है पूरा एहतियात बरत रहा है। इन इलाकों में लगातार सख्ती जो है वो बढ़ाई जा रही है। Hindpidhi से आठ केसेस आए हैं और एक केस Hindpidhi में एएसआई के पद में जो तैनात थे उनकी भी कोरोना संक्रमण की पुष्टि जो है वो हुई है। और उसके अलावे एक केस जो है Gurunanak school में इस प्रबंधन में कार्य करने वाले एक कर्मचारी की है। तो ये लगातार 20 केसेस बढ़ने के बाद Ranchi के प्रशासन में, जिला प्रशासन में हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि इससे पहले जब 16 केसेस आए थे तो एक दिन का रिकॉर्ड एक तरीके से टूट गया था। इस 20 केसेस आने के बाद जो है 103 पर जो है मामला वो पहुंच चुका है। हालांकि कुछ अखबारों में आपको 104 भी दिखेगा, वो बरियातू के मरीज को जोड़ने के बाद, लेकिन मेडिकल बुलेटिन जो Jharkhand सरकार की जारी हुई है उसमें 103 केसेस हैं। सबसे बड़ा सवाल था कि Itki में जो है वो जो केसेस मिले हैं और खास करके जो बेड़ों का केस है, तो Itki में जो केस मिला है, ये लोग 20 मार्च को जो है वो लौटे थे धर्म प्रचार करके मांडर से, और इसके बारे में प्रशासन को जब बाद में पता चला तो इन्होंने सैंपल से इनकी ली गई और अब जाकर जो है एक तरीके से ये रिपोर्ट्स आ रही है कि जो है इनके जांच रिपोर्ट वो पॉजिटिव आए हैं। हालांकि अब देखने वाली बात होगी कि आगे किस तरीके से प्रशासन जो है इस पूरे गांव को सीलिंग और सैनिटाइजेशन की प्रक्रिया लगातार हो रही है। हालांकि उन तीनों को जो है आइसोलेशन वार्ड Ranchi में शिफ्ट कर दिया गया है। चलिए अब जो है एक तरीके से उनको बाद में, क्योंकि उनकी माँ जो है वो नर्स थी, उनको जो है फिर बाद में किसी तरीके से उन्हों उनको जब शक हुआ तो फिर उनकी सैंपल टेस्टिंग कराई गई, मेडिकल कराया गया एक तरीके से, और इसके बाद उनमें संक्रमण की जो है वो पुष्टि आई है। बेड़ों का वही करांजी गांव, लगातार पहले ही वहां से दो केसेस आ चुके थे, लेकिन तीन केस और आने के बाद जो है बेड़ों में कुल केसेस की संख्या पहुंच चुकी है पांच। लगातार प्रशासन ने करांजी गांव को पहले ही हॉट स्पॉट चिन्हित करके वहां पर जो है सख्ती बढ़ाई हुई है, सीलिंग की प्रक्रिया अपनाई गई है वहां पर। तो नए नए जगहों से केसेस आ रहे हैं और ये केसेस किस तरीके से फैले, सिलसिलेवार तरीके से अगर आप इसको समझें तो प्रशासन की घोर लापरवाही आपको इसमें समझ में आएगी। सबसे बड़ा सवाल है कि प्रसूति जिस महिला का हुआ था, प्रसव जिस महिला का हुआ था, उनके जो स्टाफ्स थे उनके पास क्या पीपीई किट्स नहीं थे क्या? ये बड़ा सवाल उठता है सिस्टम पर। पीपीई किट्स के बिना किस तरीके से स्वास्थ्यकर्मी लोगों का इलाज कर रहे थे? और सबसे इंपॉर्टेंट, उससे भी ज्यादा बड़ा सवाल कि सभी को एक जगह क्वारंटाइन क्यों नहीं किया गया? रिम्स के निदेशक पर भी सवाल उठ रहे हैं कि जब इस तरीके से स्टाफ्स जो है पॉजिटिव पाया गया तो सभी को होम क्वारंटाइन जाने की इजाजत क्यों दी गई?
और मुझे लगता है कि Jharkhand की सरकार को बड़ा कार्रवाई करके एक बड़ा संदेश देना चाहिए राज्यवासियों को। ये सारे स्टाफ्स जब होम क्वारंटाइन जाते हैं तो उसमें से कुछ लोगों ने होम क्वारंटाइन की जो शर्तें होती है उसको लागू उन्होंने अपने ऊपर नहीं किया और इसी के कारण जो है वायरस धीरे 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 वहाँ पर जो है फैला है लोगों के बीच। तो धीरे धीरे जो है अब मामला बढ़ता ही जा रहा है। संथाल में अभी मात्र दो डिस्ट्रिक्ट इससे प्रभावित है, एक जामताड़ा और दूसरा जो है वो देवघर। लेकिन सबसे बड़ी चिंता है Ranchi के अंदर। Ranchi के अंदर लगातार केसेस बढ़ रहे हैं। मामला 20 मिलने के बाद जो है ये पहुंच गया 103 पर, यानी कि शतक एक तरीके से संक्रमण का हो गया है। और इस पर एहतियात बरतने के लिए Jharkhand की सरकार ने बहुत बड़ा निर्णय लिया है। उन्होंने कहा है कि Ranchi की अब विधि व्यवस्था जो है वो सीआरपीएफ के हवाले होगी, खास करके उन इलाकों में जो हॉटस्पॉट है, यानी कि Hindpidhi का इलाका, वहां पर विधि व्यवस्था और लॉकडाउन पालन कराने की जिम्मेदारी जो है वो सीआरपीएफ की होगी। सीआरपीएफ की दो टुकड़ी जो है वो चल भी चुकी है। गुमला से जो है सीआरपीएफ की दो टुकड़ी जो है यहाँ पर पहुंचने वाली है, रास्ते में है। और अब पूरी तरीके से Ranchi को सीआरपीएफ के हवाले कर दिया गया है। आउटर Ranchi में लोगों की आवाजाही हेमंत सोरेन सरकार ने बंद कर दिया है और प्रशासन को सख्त निर्देश दिए गए हैं कि अपने साथ फूड पैकेट भी रखें, जहां पर लोग जो है भूख से नहीं मरें, क्योंकि लोग भूख में रहेंगे तो फिर वो घर से बाहर निकल सकते हैं। तो Ranchi के डीसी और जो है एसएसपी को ये सख्त निर्देश दिया गया है कि फूड पैकेट भी अपने साथ रखें और साथ में नियम कानून का पालन करवाने की जिम्मेदारी भी उनके पास बड़ी जिम्मेदारी बनती है। तो नए नए जगह पर केसेस आ रहे हैं, अब ग्रामीण क्षेत्रों में फैलाव हो रहा है धीरे धीरे, इससे जो है समस्याएं और बढ़ रही है। लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी सबसे बड़ा हॉट स्पॉट जो है वो Hindpidhi बना हुआ है और तमाम जगहों पे जो केसेस आप देख रहे हैं उनमें से ज़्यादातर केसेस जो है वो Hindpidhi से ही निकले हुए हैं। पिछले 24 घंटे में 24 फीसदी मामलों में बढ़ोतरी हो चुकी है। तो Jharkhand की सरकार जो है एक तरीके से सख्ते में, प्रशासन सख्ते में, लेकिन ये वक्त सख्ते में नहीं आने का, ये वक्त है सतर्कता और बढ़ाने का। और जो निर्णय लिए जा रहे हैं इसमें जो है एक आपने पहले ही देखा था कि Ranchi के रिम्स में जो प्रसव जो हुआ था, जो जो गायनी विभाग है वहां का, वो लगातार कह रहा है कि भाई कुछ लोग जो हैं अपनी पहचान को छिपाकर इलाज करवा रहे हैं। तो इस मामले में आपने देखा कि पहचान छिपाकर इलाज करवानों करवाने वाले लोगों के ऊपर जो है प्राथमिकी तर्ज दर्ज करने की भी तैयारी हो रही है। और सबसे बड़ा अपडेट आ रहा है कि रिम्स Ranchi ने साफ कर दिया है कि पहले आपको लोकल रेफरेंस दिखाने होंगे, पहले आपको ये बताना होगा कि आप किस क्षेत्र से हैं, Ranchi के किस क्षेत्र से यहाँ पर इलाज कराने आए हैं, तभी आपका इलाज जो है वो शुरू होगा। और क्वारंटाइन सेंटर में अगर एक ही जगह पे सभी को क्वारंटाइन कर दिया गया होता तो मुझे लगता है कि जो स्टाफ्स और नर्सों जो पिछले दिनों पांच अचानक से आए थे पॉजिटिव और वो उनको होम क्वारंटाइन किया गया था, वही सबसे बड़ी गलती है। क्योंकि सैंपल्स जो है वो लेने के बाद उनको जांच का इंतजार किए बिना ही होम क्वारंटाइन दिया गया। और मुझे लगता है कि जब होम क्वारंटाइन में कोई जाता है और अगर उनके सैंपल्स की रिपोर्ट्स नहीं आई है तो एक तरीके से लापरवाही तो ह्यूमन नेचर हो जाता है उस वक्त, लेकिन स्वास्थ्यकर्मी की लापरवाही से अभी संकट जो है और बढ़ गया है। वीडियो कैसे लगी जरूर बताइएगा। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऑल टाइम Public India देखते रहिए। इसी तरह की वीडियोस हम रोजाना आपके बीच लाते रहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। जय हिंद, जय भारत, जोहार Jharkhand, जय Jharkhand.